हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे, जानेंगे बाथरूम की अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिकल वायरिंग कैसे करते हैं और ये पार्ट टू है वायरिंग का। इससे पहले पार्ट में हमने दिखलाया है, बतलाया है जिस फ्लैट की वायरिंग हम आपको दिखलाएंगे इसके अंदर दीवार में किस तरह से पाइप डाला गया है या इसके छत में किस तरह से पाइप डाला गया है, कहाँ पे कौन सा बोर्ड या कौन सा जंक्शन बॉक्स वगैरह लगाया गया है। अगर आप उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और एंड स्क्रीन में भी आपको स्क्रीन में सामने आ जाएगा। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि बाथरूम की वायरिंग कैसे करते हैं, कहाँ पे किस तरह से कौन सा वायर डालते हैं, जैसे गीजर के लिए या एग्जॉस्ट फैन के लिए या सीलिंग में हमारा कॉन्सील्ड बॉक्स होता है जिसे पैनल लाइट भी कहा जाता है, या दीवार में जो हमारा जंक्शन लगता है होल्डर के लिए, या वायर किस तरह से मेजरमेंट करते हैं, इजी वे क्या होता है। इसमें A to Z cumpleat दिखलाया गया है कि बाथरूम की वायरिंग कैसे करते हैं। और ये वायरिंग का पार्ट टू है। मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको बहुत सारा कन्फ्यूजन होगा अगर आप पहले वाले पार्ट को नहीं देखे होंगे तो। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप पहले वाला पार्ट देख लीजिए या पहले वाला पार्ट देखने के बाद इस वीडियो को देखिए ताकि प्रॉपर तरह से सही तरह से आपको समझ में आए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। This video is sponsor by LockTheDeal, जो एक dealers और retailers भाइयों के लिए एक बेस्ट सोल्यूशन ऐप है, जहां पे आपको हर तरह के हर कंपनी के प्रोडक्ट मिल जाते हैं। जैसे इलेक्ट्रिकल्स एनर्जी की अगर बात करें, जो भी कंपनियां होती है जैसे लिवगार्ड, लिव फास्ट, इस तरह के जो भी पॉपुलर और अच्छी ब्रांड होती हैं, चाहे सोलर पैनल हो या battery हो या inverter हो या फैन स्विच, जो भी ऐसे प्रोडक्ट हैं आप यहां से बेस्ट प्राइस में ले सकते हैं अच्छी कीमत पे। और इनके यहाँ से प्रोडक्ट भी है जो वो फास्ट डिलीवरी आपके पास पहुँचाया जाता है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, इनका WhatsApp नंबर है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से प्रोडक्ट को आप अपने यहाँ मंगा सकते हैं। तो जैसे कि ये हमारा MCB बॉक्स है और जो सर्किट का वायर दिख रहा है, पिछली वीडियो में जो हमने दिखलाया था रूम की वायरिंग कैसे करें, वो सर्किट है हमारा। अगर पिछली पार्ट को आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अभी जो वायरिंग हमें करना है ये हमारा बाथरूम है, ठीक है। इसके सेलिंग में दो हमारा कॉन्सील्ड बॉक्स है। दीवार में अगर देखेंगे राइट साइड तो हमारा गीजर का बोर्ड है और इसका मेन switch board यहाँ पे हमारा चार मॉडुलर बॉक्स है। और इसके बाद इसमें एक वॉशिंग मशीन के लिए इस साइड निकाला गया है पॉइंट, जो दीवार की जो वायरिंग का मैंने वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने दिखलाया भी था। तो यहाँ से हम वायरिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले स्प्रिंग वायर यहाँ से हम डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे मेन वायर हमें डालना है, inverter का भी वायर डालना है, इधर लाइट भी रहेगा, तो ये हमारा बाथरूम में निकलेगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यही जंक्शन बॉक्स से हम कॉन्सील्ड बॉक्स तक डाल देते हैं ताकि वायर एक ही बार में हम कॉन्सील्ड बॉक्स तक हम खींच लेंगे। चाहे तो आप बारी-बारी भी खींच सकते हैं, लेकिन वायर तो हमें खींचना ही है। तो हम क्या किए कि हमने यहाँ तक स्प्रिंग वायर खींच लिया, उसके बाद चार वायर हमने लिया।
जैसे एक ये बड़ी अर्थ है, एक inverter है और ब्लैक हमारा न्यूट्रल है, रेड हमारा फेस है। न्यूट्रल फेस हमारा 1.5 mm का है, inverter भी हमारा 1.5 mm का है, 1 mm का भी डाल सकते हैं लेकिन हम हेवी डाल रहे हैं। और 0.75 mm ग्रीन कलर का Wire है हमारा बड़ी अर्थ का। अब इस सभी Wire को इस साइड हम यहाँ पे खींच लेते हैं। यहाँ पे खींचने के बाद हमें एक Wire और यहाँ से लेकर के जाना होगा switch board तक। हाफ Wire ये जो जंक्शन लगा है यहाँ पे जो होल्डर लगेगा उसके लिए, यहाँ पे हो सकता है पार्टी एग्जॉस्ट फैन का भी यहाँ से ले ले, नहीं तो यहाँ पे बल्ब भी लग सकता है, क्योंकि यहाँ से हो सकता है सामने जो है वो थोड़ा सा रोशनी जो आपको दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से वीडियो क्वालिटी भी सही नहीं आ रहा है। उस साइड एग्जॉस्ट फैन लग भी सकता है, लेकिन पार्टी अभी कर रहा है कि नहीं भी लगेगा। अब इसके बाद फिर इस कॉन्सील्ड बॉक्स से हम स्प्रिंग Wire डाल रहे हैं और दूसरे कॉन्सील्ड बॉक्स में हमारा स्प्रिंग Wire निकल जाएगा। और यहाँ पे बाथरूम छोटा है तो एक ही बंदा चढ़ा हुआ है घुड़ंची पे जो टेबल होता है, और यहाँ पे देख रहे हैं उस साइड से डाल करके इस साइड निकाल भी लिए हैं, तो छोटा जगह है तो ये हो जाता है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो Wire हमारा बैक साइड से आ रहा है वो Wire और तीन Wire और यहाँ से लेंगे, एक हाफ जो कॉन्सील्ड बॉक्स के लिए, दो गीजर के लिए, एक न्यूट्रल, एक फेस। फेस यानी जो स्विच से आपका हाफ Wire ही रहेगा गीजर का, लेकिन हेवी 1.5 mm का हमारा न्यूट्रल फेस है। और सभी Wire को साथ में बांध करके यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं, इस साइड हमारा निकल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे तो ये निकल गया। अब हमें क्या करना होगा, Wire तो हमारा एक साथ आ रहा है, पूरा लंबा आ रहा है, तो यहाँ से भी खींचना पड़ेगा और दूसरे साइड कॉन्सील्ड बॉक्स के पास से भी खींचना पड़ेगा। इस तरह से Wire खींच लेंगे। थोड़ा लंबा हम खींच रहे हैं क्योंकि इस Wire को लेकर के चलना है हमें switch board तक। अब इसको मेजरमेंट कैसे करेंगे, हम मेजरमेंट कर लेते हैं, जो हाइट है डाउन होगा किस तरह से मुड़ेगा उस तरह से मुड़ करके हम यहाँ पे मेजरमेंट कर लेते हैं। अब जैसे कि हमारा इतना में चला आएगा switch board के पास। यहाँ पे थोड़ा कोशिश कीजिएगा 200 सौ mm लंबा Wire हो, छोटा नहीं हो, तो हमारा लगभग मेजरमेंट इस तरह से क्लियर मिल जाता है हाइट के हिसाब से। अब यहाँ पे क्या है कि जो Wire लंबा था उसको बैक साइड खींच लिया, यहाँ पे न्यूट्रल हम लूपिंग कर लिए, ये जो न्यूट्रल है इसको खींच लेते हैं क्योंकि जो गीजर का न्यूट्रल हमारा रहेगा उसी से हमें लूपिंग कर देना है। और यहाँ पे ये जो Wire आप देख रहे हैं जो बड़ी अर्थ का Wire है, इसी Wire को हम क्या कर रहे हैं, थोड़ा लंबा खींच करके डबल कर दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम ज्वाइंट कॉन्सील्ड बॉक्स के पास करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन हम क्या किए हैं यहाँ पे बड़ी अर्थ को लंबा कर दे रहे हैं कि हमारा जो गीजर का बोर्ड है उसी में लूपिंग हो जाएगा। और यहाँ पे Wire को मेजरमेंट करके हम कटिंग कर लेते हैं, जो हमारा न्यूट्रल है फेस है और जो गीजर का। और यहाँ पे भी Wire को हम कटिंग कर लेते हैं जो हमारा हाफ Wire है, और जो लंबा Wire है उसको बैक साइड खींच लेते हैं न्यूट्रल वाला, इस तरह से खींच लिए, यहाँ पे गांठ मार लेते हैं। अब उसके बाद फिर क्या करेंगे, यहाँ पे स्प्रिंग Wire लेंगे और जो गीजर का बोर्ड है हमारा उस साइड डालेंगे, क्योंकि इसमें हमें Wire को खींचना है न्यूट्रल फेस बडी अर्थ, और इस तीनों Wire को हम बांध करके यहाँ पे खींच लेते हैं। ये हमारा गीजर के लिए भी Wiring कंप्लीट हो गया। और जो हमारा यहाँ पे Wire लंबा हो रहा था न्यूट्रल उसे हम यहाँ पे बांध दिए हैं, और जो हमारा हाफ Wire था उसको भी इकट्ठा करके बांध दिए। और इस साइड जिधर हमें वॉशिंग मशीन लगाना है Wire जो भी था उस सबको कटिंग कर लिए।
उसके बाद यहाँ से हम ये जो स्प्रिंग Wire डाल रहे हैं बाथरूम के बाहर से, यहाँ से हमारा मेन लाइन इसके अंदर इनपुट होगा। जैसे कि इस साइड से हम डाल दिए, इस साइड स्प्रिंग Wire निकल गया और यहाँ से चार Wire हम बांध लिए। एक न्यूट्रल जो 2.5 पॉइंट mm का है, फेस भी 2.5 mm का है, एक बढ़िया 0.75 mm का है और 1.5 mm का inverter का Wire है। और यहाँ पे हम खींच लिए, ये मेन Wire है और इसको मेजरमेंट कर लेंगे जो हमारा MCB बॉक्स तक चला जाए Wire. तो यहाँ पे हम मेजरमेंट कर लिए कि कितना लंबा हमें Wire चाहिए, जैसे कि इस तरह से घूमते हुए हमारा Wire जाने वाला है तो इस तरह से घुमा करके ही मेजरमेंट करते हैं। इससे थोड़ा सा Wire हमारा लंबा हो जाता है। कभी कभी क्या होता है, मेजरमेंट अगर क्लियर नहीं मिले तो एक मीटर लंबा हो जाता है, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप काम करेंगे तो एक्सपीरियंस आपको अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे हमने inverter का Wire थोड़ा लंबा किया है क्योंकि लूपिंग होते हुए जाएगा। उसके बाद यहाँ पे Wire को हम कटिंग कर लेते हैं, ठीक है। कटिंग करने के बाद अब क्या करेंगे, यहाँ जंक्शन बॉक्स से डालेंगे स्प्रिंग Wire, यहाँ पे निकल जाएगा कॉन्सील्ड बॉक्स के पास। अब सभी Wire को लेंगे यहाँ पे और सभी Wire लेकर के क्या करेंगे, स्प्रिंग में हम बांध लेंगे। अगर आपके मन में डाउट ये हो रहा होगा कि यहाँ से हम एक हाफ Wire नहीं ले रहे हैं, तो ये भी हम आपको क्लियर कर दें, दोनों कॉन्सील्ड बॉक्स का एक ही स्विच से हमारा ऑन ऑफ होगा। इसलिए जो येलो कलर का हमारा Wire आ रहा है, जो कॉन्सील्ड बॉक्स बैक साइड यानी दूसरा वाला कॉन्सील्ड बॉक्स, वहीं से इसके अंदर हम लूपिंग कर देंगे, इसलिए यहाँ से हाफ Wire हम नहीं डाल रहे हैं। अब यहाँ से Wire को सही तरह से हम खींच लेंगे। क्या होता है, कभी-कभी कॉन्सील्ड बॉक्स का जो पाइप है ना, वहाँ पे कभी-कभी Wire फंसता है तो छिल जाता है, पीवीसी रिमूव हो जाता है, तो उस चीज़ को ध्यान में रखना है। Wire अगर उलझता है तो उसको सुलझाना भी है। इस तरह से Wire को हम यहाँ पे खींच लिए, अब थोड़ा सा फंस रहा है तो उसको सुलझा देंगे। यहाँ पे न्यूट्रल हमें लूपिंग करना है, उसको थोड़ा सा लंबा खींच लेंगे। उसके बाद यहाँ से फिर एक Wire हम लेंगे, हाफ Wire, जो सामने जो जंक्शन बॉक्स है इसके पॉइंट के लिए। और उसके बाद इस Wire के साथ, सभी Wire के साथ हम टेप लगा देंगे। टेप लगाने के बाद फिर स्प्रिंग Wire का जो दूसरा छोर है इसको लेते हैं और यहाँ से हम डालेंगे, तो ये जो स्प्रिंग Wire है ये हमारा जा कर के निकल जाएगा switch board में, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से डाल देंगे। स्प्रिंग Wire की जगह पे आप चाहें तो स्टील Wire भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम स्प्रिंग Wire इस्तेमाल करते हैं ताकि ईजिली हमारा चला जाता है। जैसे कि यहाँ पे ये Wire हमारा इस तरह से चला गया, सब Wire, ठीक है, यहाँ पे चला गया। तो यहाँ से हमारा ये होल्डर का पॉइंट हो जाएगा। अब चलिए हम switch board के साइड दिखा देते हैं। यहाँ पे Wire हमारा निकल गया। थोड़ा न्यूट्रल को बैक साइड हम खींच लेते हैं क्योंकि जो हमारा जो होल्डर का पॉइंट है जंक्शन, वहाँ पे लूपिंग करना है, लेकिन इतना लंबा भी नहीं खींचेंगे कि Wire यहाँ छोटा हो जाए। और यहाँ पे switch board में हमारा कनेक्शन हो जाएगा, एक्यूरेट मेजरमेंट भी हुआ है। और यहाँ पे क्या करेंगे, जो सेलिंग में हमारा Wire है सबको इकट्ठा करके बांध देते हैं, कनेक्शन करेंगे और टेप लगाने के बाद, जोड़ने के बाद Wire को पाइप में प्रॉपर तरह से डाल देंगे। तो यहाँ पे जो बाथरूम की वायरिंग थी वो कंप्लीट हमने कर दिया है।
अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख रहे हैं तो आपको अच्छी तरह से मालूम हो गया होगा कि कहाँ पे कौन सा Wire किस तरह से डाला गया है। तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया हमारा बाथरूम की वायरिंग। लेकिन इसके अंदर जो मेन लाइन का Wire है, जैसे कि यहाँ से हमारा जा रहा है, ये Wire चला जाएगा हमारा MCB बॉक्स तक। तो अगले पार्ट में जो हॉल की वायरिंग हम करेंगे उसके साथ हम आपको इस Wire को लेकर के चले जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।